हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल आज मां आपको शोट अंब्रेला स्लिवस की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी जिसके साथ हम नॉर्मल स्लिवस भी अटेज करेंगे विसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है तो आप भी जरू ट्राइब करिए और इस टाइ हम फोल्ड करेंगे इस टाइब से और आप इसे हम एट फोल्ड कर लेंगे तो यहां पर जितना भी फैब्रिक बचा था हम ने सारा ले लिया है और अब कोर्णर से हम यहाँ पर इसकी लंबाई देखेंगे यहाँ पर 7.5 इंच है अगर आपको इसलिवसे की लंबाई जादा रखनी है तो आपको फेब्रिक जादा लेना होगा अब कोर्णर से राउंड में 7.5 इंच पर मार्किंग कर लेंगे अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे कोर्णर से एक मार्किंग 2 इंच पर करेंगे और इसे भी कट कर लेंगे राउंड शेप कट कर लिया है साइट से इसे कट करके अलग कर लेंगे तो देखिए इस टाइब से हमने दोनों स्लिवसे की कटिंग एक साथ ही कर ली है जिस साइट हमने इसे ओपन किया है उस साइट हमको 1 इंच की छटाई कट करनी है तो हमने नीचे से वन इंच की छटाई कट की है और हाफ इंच की उपर से भी कट कर लेनी है तो इस टाइब से उपर की साइट से स्लिवस की लंबाय ज्यादा रहेगी और नीचे की साइट जहां पर हम आर्म होल में जोइंट करेंगे तो fitting के side में इसकी चोड़ाय कम रहेगी हमने side में pico कर ली है अब देखिए इस umbrella slews को हम center पर marking कर लेंगे double fold करके blouse ready कर लिया है हमने back part और front part और इस gear के center से हम blouse के center को मिला कर रखेंगे और center से हम दोनों side में attach कर लेंगे देखिए हमने center से center मिलाते हुए एक side में slide चला कर attach कर लिया है अब इसी तरीके से हम दूसरी side में attach कर लेंगे इस gear को attach करने के बाद जैसे हम normal blouse में slews ready करते हैं सेम तरीके से आपको slews को ready कर लेना है main fabric और lining fist को attach करके यह देखिए मैंने आपन slews को ready कर लिया है और slews में हमने जो छटाई cut किये उसे front वाली side रखना है और अब जैसे हम normal blouse में slews attach करते हैं सेम उसी तरीके से हमको slews को attach कर लेना है पहले आप पर हमने umbrella slews को attach किया है और फिर normal slews को attach किया है यह देखिए इस type से हमको दोनों side में slews को अच्छे से attach कर लेना है यह देखिए हमारे slews भी attach हो गई है और इसी के ऊपर जो umbrella slews भी बहुती finishing के साथ attach हो गई है अब हम slews में overlock कर लेंगे और blouse में fitting की सिलाई लगाते हैं सेम उसी तरीके से आपको इसमें भी fitting की सिलाई लगा लेनी है इसी के पास हमने एक सिलाई और चला ली है और इस type से हमने साइट में स्लीव से जोइंट किया है और fitting की सिलाई लगाकर रेडी कर लिया है सेम तरीके से आप दोनों साइट में स्लीव स अटेज कर लीजिए उस type से हमारा normal स्लीव और umbrella स्लीव से दोनों रेडी हो गया है तो friends कैसा लगा आपको आज का डिजाइन्स कर दो